हेलो एब्रिवन जैसा कि आप सभी का आप सभी जानते हैं और सबसे पहले मैं आप सभी का स्वागत करती हूं Great Online Academy में यह चो चैनल है यह इंट्रड्यूस किया गया है आपके बेसिक कॉंसेप्स को पढ़ाने के लिए और सारे बेसिक को क्लियर करने के लिए कि आपके बेसिक क देखा कि जो मेरे प्रीविएस वीडियो है वो कुछ RBI से रिलेटिट एक्जाम के लिए थे और कुछ SBI से रिलेटिट थे अभी जो मैंने अपना लास्ट वीडियो बनाया था उसमें मैंने डाला आपको सारा स्ट्राटेजी बताई कि आपके जो अपकमिंग एक्जाम सों है एबरेज टॉपिक तो मैं सबसे पहले एबरेज पढ़ाने वाली हूँ यहां पर हम डिसकस करेंगे कि एबरेज क्या होता है एबरेज कैसे निकालते हैं कुछ हमारे छोटे कुछ हमारे क्वेशन होंगे यह इंट्रो पार्ट है बिद क्वेशन प्राक्टिस सशन अलग स जाता है तो आज मैं अबरेज पढ़ाने के बाद आपको जो मेरा नेक्स्ट वीडियो आने वाला है वह वीडियो हमारा होगा इन इन टीनो तॉपक्स एरलेटर मीन ईसमें कुछ स्थ में किक्षामर हमारी सिप्लिफिकेशन के क्वेश्ट्रों गया और एक अमारी भी जो कि प्रीडियोकी अपने आपको समझ्में आया अब हम सब सब पहले समझेंगे कि average क्या होता है an average and arithmetic mean of given data is sum of the given observation divided by number of observation means यहां पर मैंने बहुत ही ऐसे लिखा हुआ है यह बुकिस language है क्योंकि आपको थोड़ा बहुत intro तो ऐसे मुझे देना पड़ेगा अपने presentation के लिए लेकिन अब क्या है average हम सीधा सीधा बता सकते हैं कि average is total जो भी हमारे पास है उसका total और number of observation number of trials और number of students anything can be used तो जो सबसे ज्यादा easy यहां पर लिखा हुआ है average is equal to total data upon number of data जेसे हम निकालते हैं कि हमारे average expenses क्या होते यह average expenses हमको मंत में निकालना है की जैसे मैंने निकाला कि मेरा monthly expenses है जो वो 10,000 है यह मैंने कैसे निकाला है यह मैंने average निकाला है कि हो सकता है किसी महीने में मैंने 8000 खर्च की हो किसी में मैंने 12 भी खर्च की हो तो जो on an average है वो हमारा 10,000 आ जाएगा ऐसे हमको निकालना पड़ता है कि हमने क्या किया है और यदि हमको total data निकालना है और जब average दिया हुआ है तो हम इसको यहाँ से transfer कर देंगे average into number of data यह हो गया हमारा इसका introduction पार्ट और हम देखते हैं कि और क्या-क्या है इसमें introduction पार्ट में उसके बाद हम चलते हैं तो सबसे पहले क्या है average of given data is less than greater observation and greater than smaller observation of given data एक चीज़ आपको यह समझनी होगी कि जैसे भी हमको कोई data दिया हुआ है जैसे दिया हुआ है कि number of people है उनकी कुछ-कुछ age दी हुई है तो उसमें जो हमारा average होता है वो क्या होता है जैसे greatest number हमारा यदि 10 है और smallest number हमारा 2 है तो average जो होगा ना इनके बीच का ही number होगा ना तो इससे छोटा होगा और ना इससे बड़ा होगा ठीक है यह एक चीज होती है अब क्या होता है कि जैसे हमारे दिया हुआ है कई बार यह एक tricky question होता है कि आपको दिया जाता है कि 6 plus 6 ही यह है तो इनका average क्या बता उस case में जब कोई भी difference नहीं है average के numbers में means जो numbers है तो average हमारा same ही होगा और किसी में जैसे 0 दिया हुआ है कि 0 है तो उसको क्या है add तो हम करेंगे means क्या होगा कि if value of means if there is a 0 means किसी भी एक observation का result 0 है तो वो 0 तो कोई value नहीं रखता लेकिन नीचे हमको उसका observation को include करना पड़ेगा जैसे इस question में दिया हुआ है कि average is 3, 6 and 0 का हमको average निकालना है तो क्या करेंगे हम 3, 6, plus 0 हमारा 9 होता है divide by 3 means यहाँ पर हम divide by 2 नहीं करेंगे divide by 3 ही करेंगे because number of attempts हमारे 3 है ओके यह आपको समझाया next is यह सारा कुछ हमना theory part लिया हुआ है कि कैसे क्या average निकालना है if value of each item in group is increased or decreased by same value then average of group अब ऐसा होता है कि जैसे हमने किया कि सारे group members की age plus 1 हो गई तो जो average age होगी न वो भी plus 1 होगी या फिर ऐसा बोल सकते हैं कि किसी भी चीज में minus 5 हुआ है तो average में भी minus 5 होगा that means कि यदि कोई भी value में same amount हमारा add हो रहा है सारी values में same amount add हो रहा है तो average में भी वही amount add हो जाएगा and same way यदि कोई amount deduct हो रहा है या कम हो रहा है तो same amount हमारा average से भी कम हो जाएगा if average of age of group of people in x year then average age after n year will be x plus n their average age n years ago means क्या होगा कि कोई भी group of people दिये है उनकी average दियो है तो उनकी जो after n years का जो average होगा ना वो प्लस n हो जाएगा ओके if next हम चलते है if value of each item in group is multiply or divide the same value x where x in division then average of also get multiply or divide by x same चीज़ जो मैंने add और addition addition और subtraction के लिए बताई कि यादि कोई चीज़ add or subtract हो रही है तो हमको average में भी करनी पड़ेगी same चीज़ multiplication और divide के साथ भी होता है if the value of each item in group is multiply and divide यह मैंने देख लिया suppose the average weight of six men is increased by three kg when one of them whose weight is 120 kg is replaced by another man what is the weight of new men अब इसमें क्या हुआ है average जो है 3 kg से बढ़ गया then sum of weight is also increased by 3 kg मतलब क्या होगा कि हमारे पास total 4 men है तो जब 4 हो मतलब total यदि average बढ़ा हमारा 3 kg तो जो total weight है वो कितना बढ़ा होगा 12 kg बढ़ा होगा in this case increase in weight is due to extra weight due to other inclusion person तो अब हम क्या करेंगे जो person आया उसने क्या किया replace तो 120 को किया था लेकिन वो 12 kg और extra है जो हमारा average पे आया वो भी हमको करना है तो यह 12 kg उसमें add हो जाएगा क्योंकि वो जब 12 kg आया तब ही तो हमारा average weight बढ़ा है यह हमारे कुछ points है जो हमको average में ध्यान रखना है आप ऐसी कुछ बहुत अच्छी चीज़ जानने के लिए या जो भी आपको मतलब ऐसे basic concept पढ़ने के लिए आप great online academy को देखिए ओके there are 14 people in a family average age of each family member is 30 ओके in new baby one in family ओके after four year what will be the average age of family members अभी क्या है अभी जो हमारा average age है family का वो कितना है 30 है तो हम ऐसे लिख सकते हैं कि 14 into 30 ठीक है total age at present क्या हो गया हमारा total age at present हमारा कितना हो जाएगा हम इसको multiply कर देंगे यह बहुत जल्दी जल्दी करना है हमको पता है कि 14 3 जा हमारा 42 होता है यह हमने कर दी अपना की हमारा multiply हो गया यह हमारा total जो है वो वेट है अभी sorry average age है हमारी family members की अब क्या हुआ a new baby born in a family एक कोई family में एक बेबी जो बॉन हो गया है family में after four years what will be the age of family means जो age है family की average age फोश क्या होगी तो अब क्या होगा जैसे यह हमारा 14 लोग है तो यह 14 लोग है यह भी तो 44 साल बड़े होगे तो यह 56 हुआ प्लस वो जो एक बच्चा है वो भी चार साल का हो गया होगा तो यहां पर कितना हुआ है यह हमारा total 60 हो जाएगा और 420 हमारा यह पहले से था तो हम 420 प्लस 60 जब कर देंगे हमारा 480 हो जाएगा now, अब क्या हो गया है, family members हमारे कितने हो गया है, 15 हो गया है, family members यदि हमारे 15 हो गया है, और जब हम 480 को 15 से divide करते हैं, ठीक है, 32 years जो हमारा average age आ गया, family का, वो हमारा कितना आ गया, 32 years, 32 years हमारा answer में नहीं या, तो आपको समझ में आया है कि मैंने इसमें क्या किया, सबसे पहले previous average, मतलब total age निकाला, फिर हम ने देखा कि उस family members के बढ़ने के बाद कितना age हो गया, उन दौनों को add किया, यह हमारा first question था हो सबसे easy question था, next question की तरफ चलते है, महिमा bought 20 kg of pasta for 30 रूपीज, तो महिमा ने क्या किया, एक पास्ता लेके आई वो, first type का जो पास्ता है, वो लेके आई 20 रूपीज, 20 kg, 30 रूपीज, total क्या हुए उसको 600 का पड़ा, उसके बाद क्या किया, m kg pasta for 35, एक और जो पास्ता का टाइप आया, उसमें उसने m kg और पास्ता लेके आई, और वो 35 रूपीज केजी है, मीन इसमें क्या हुआ, 35 m, third type का वो पास्ता लेके आई, third वाला जो पास्ता लेके आई, उसमें उसने क्या किया, वो है, m प्लस 4, m प्लस 4 kg लेके आई, और 25 रूपीज का लेके आई, कितने का लेके आई, 25 रूपीज का, तो इसमें हम देख सकते है, हमारा 25 m, प्लस 100 आया, ओके, अब एक चीज हमको नोट करनी है, कि यह जो एक क्वांटिटी है, औल टाइप का पास्ता, उसका जो एक केजी का जो कॉस्ट निकल के आ रहा है, एबरिज वार है, 29.6 आ रहा है, तो इसमें हमको बताना है, कि कितना जो 25 रूपीज पर केजी का पास्ता आया, हो कितना आया, तो सबसे पहले हम यह दिखेंगे कि हमारा पास्ता आया कितना, एक फोस्ट आइप जो आया हो आया 20 केजी, दूसरा आया M, तीसरा आया M प्लस 4 केजी, मिन्स टोटल पास्ता भी है, 24 प्लस 24 प्लस 2 M, जो टोटल पास्ता आया, 24 प्लस 2 M, इतना केजी ह और इसकी जो average price निकल के आई वो यह आई यहाई यह हम इन दौनों को multiply कर देते हैं इंदौनों को दो हम मैं लुल्टी प्लाइब करेंगे तो हमारा क्या आईगा यह हमको देखना है तो यह हमारा 29 यह वेल्यू आ जाएगी आपको मल्टिप्लिकेशन बहुत जल्दी-जल्दी करने होंगे जैसे इसमें क्या है 29.6 दिया हुआ है तो आप मल्टिप्लाइ 24 से कर सकते हो कि जैसे हमको पता है 24 के टेबल में 6 टाइम होता है 144 यह सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए और इन सबके भी मैं ट्रिक्स बताऊँगी कि आप कैसे टेबल से आद कर सकते हो 30 तक इजिली आपको सारी टेबल सो जाएगी यह हमारा आ गया अब जब हम इधर देखते हैं कि हमारी यह वाली वेल्यू क्या आती है यह भी तो टोटल आएगी तो यह देखेंगे हम 600 प्लस 35 25 एम प्लस 25 एम यह हमारा कितना हो जाएगा 60 एम हो जाएगा प्लस 100 यह दोनों equations बराबर है means this equation and this equation is equal तो जब हम इसको वो करेंगे means यह हमारा 600 प्लस 100 700 हो जाएगा तो यहाँ पर हम जब देखेंगे 104 इक्वल टू 60 माइनस 59.2 तो तो दाट इस 0.8 एम तो एम की जो वेल्य हमारी आएगी हो जाएगी 13 अब इसमें क्या पूछा है find the quantity of pasta that is what at 25 kg अब 25 kg में हमारा कितना आया है M plus 4 तो 25 kg पे तो हमारा आया है 17 that is why answer is none of the above आपको direct 13 kg लगा कि नहीं आ जाना है आपको question को देखना है कि question वाला पूछ क्या रहा है अब हम next question की तरफ चलते है average की हमारा next question है the average salary per head of all the worker is 95 okay means कोई worker है उनकी जो average salary है वो 95 suppose वरकर जो हमारे है वो X है तो इनकी total salary ये salary पर जो total expenditure आएगा expenses आएंगे company के वो क्या होंगे 95 इंटू X अब इसमें क्या बोला officers की जो salary है वो है 15 इंटू 525 अब ये multiplication भी बहुत जल्दी जल्दी आने चाहिए कि क्या हो रहा है तो ये हमारा जो multiplication आएगा येदि हम खरते हैं 15 5 जा 75 15 2 जा हमारा 30 होता है और carry हमारा 7 आएगा ओके 15 5 जा again हमारा कितना होता है 75 and 3 7 7 8 आ गया 7 8 7 5 हमारा कितना क्या officers की salary हो गई अब क्या है workers हमारे क्या हो जाएंगे जो workers है वो हमारे क्या हो जाएंगे एक्स माइनस 15 workers हो जाएंगे तो worker की salary क्या होगी मतलब 85 है and average salary of rest अब rest क्या है वो हमको नहीं पता मतलब मैंने यह workers बोला है अब 85 हमारी rest है तो rest क्या है x माइनस 15 इंटू 85 आएगा तो इसको यदि हम ऐसे देखते हैं 85 x माइनस अगेन हमको यहां पर फिर से बहुत जल्दी multiply करना है 15 5 जा 75 15 8 जा 120 120 plus carry हमारे जो 7 आया तो 127 हो जाएगा यह हो गया यह और यह दोनो equation को हम plus करेंगे क्योंकि इन दौनों से हमारा बन रहा है 95 x जो total expenditure है तो 95 x is equal to 85 x minus 1275 plus 78 75 यह हमारा बन गया इसको हम यह दि कर देते हैं यह transfer हमारा होगा तो 10 x is equal to हमारा हो जाएगा 660 तो x की जो value हमारी आ जाएगी 660 अब क्या पूछा है find the total number of worker that means उन्होंने x ही पूछा था तो हमारा यह भी आ गया ओके अब हम देख लेते answer में है या नहीं answer बिल्कुल definitely B हमारा answer है यह सही है next question की तरफ हम चलते है average weight of 3 student is means जो ABC का जो average weight है वो है A plus B plus C is equal to 8.5 तो इनका 3 total weight हम जब निकालेंगे average में ज्यादा जो हमारा यूज होता है average का formula वो average से ज्यादा total निकालते time होता है तो यह आपको ध्यान रखना है तो यह हमारा आ गया 265.5 ऐसे ही next दिया है D plus F plus G इनका average दिया हुआ है तो इनका total भी क्या आएगा 83.5 इन्टू 3 इसको हम यादी करते हैं यह हमारा आगया 250.5 अब पूछा क्या है what is the average weight of A B, C, F and J total कितना है 5 तो 5 से divide हो जाएंगे यह है अब क्या है A plus B plus C का तो average है हमारे पास लेकिन F and J का हमारे पास कोई भी weight नहीं है total weight हमारे पास जो total weight है वो है D, F, G इसमें से हम कुछ अलग नहीं कर सकते that means answer is data inadequate आ जाएगा इसका ओके यह समझ में आया means देखना है आपको observe करना है जैसे इसमें हम अच्छे से देखते ना तो question solve करने की ज़रत नहीं थी A plus B, C, D है D, F and G दिया हुआ है पूछा क्या है जे पूछा है this element is not introduced in the question means जब beginning में question के question के beginning में इस element को कहीं बताया ही नहीं गया कि यह क्या है तो हम इसको solve कैसे कर सकते that means answer is data inadequate अब हम अपने next question की तरफ चलते है right answer there are 25 students in class the average of their age is 50 means क्या है तो total सबसे पहले हम निकाल लेते हैं 25 है 15 से multiply कर दो कि कितना हुआ this is 375 यह आपको direct आना चाहिए कैसे 25 10 जा कितना होता है 250 and 25 5 जा हमारा क्या आता है 125 375 डारेक्ट आजाएगा मतलब ऐसे आपको इनम बहुत टेवल से याद करने की जरुरत नहीं है उनको तोड़के भी आप लिख सकते हो बहुत इजी होता है नेक्स्ट हमारा क्या है the average of first 12 जो first 12 है उनका average हमारा क्या है 14 दिया है 12 स्टूरेंट का average 14 है तो इनका total हमारा कितना आएगा 168 हैगा यह देखो आप 12 को फटा फट मल्टिप्लाइ कर से the average of last 12 is 16 अब इसमें यदि मल्टिप्लाइ करना है तो जैसे आप यह तो मल्टिप्लाइ करोगे 162 जा 32, 163 अब उसमें हम फिर से 192 को add करेंगे या फिर सीधा सीधा आप कर सकते हो कि 1610 जा हमारा कितना होता है 160 होता है 162 जा 32 होता है ऐसे add करते जाओ यह सारी चीज़े थोड़ी सी easy पढ़ती है करने के लिए calculation 192 होता है तो अभी हमारे पास क्या हुआ first 12 और last 12 बच्चों का हमको मिल गया average की total क्या होगा इसको यदि हम add कर देते हैं तो यह हमारा 360 आ जाएगा एक बच्चा हमारा miss है जो है हमारा 13 नमबर का बच्चा है जो 13 नमबर का बच्चा है वो miss है तो उसका average क्या करेंगे हम उसका निकालने के लिए 375 माइनस 360 कर तो यह हमारा क्या बच्चा 15 13 नमबर का जो बच्चा है उसकी average age हमारी क्या हो जाएगी 15 अब क्या दिया है if amrita is 5 year more than the average of 13 student तो अब क्या है इसकी तो 13 आई और जो amrita है वो 5 year more है that means 15 plus 5 हमारा कितना हो जाएगा 20 answer हमारा क्या आना चाहिए 20 प्लीज आप ऐसे ही और वीडियोस देख सकते हैं मेरे चैनल पर आपको बहुत सारे ऐसे वीडियोस मिलने वाले मैं और क्वेशन लेके आऊंगी फॉस्ट क्या है मैं बेसिक्स पढ़ा रही हूं और उससे रिलेटिज क्वेशन करा रही हूं अभी जो average के और भी सारी देखने को मिलेगे थांक यू वेरी मच्च